हाई व्यूवर्स मैं वरजीना सेमसन आपको अपने चैनल में वेलकम करती हूँ तो आज हम बनाने जा रहे हैं मतन फ्राय यह बक्रे का गोश्ट है इसको हम फ्राय करेंगे बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल में बिल्कुल साधा और असान तरीके से और वही चीजे इसमें दलेंगे जो हमारे घर में है तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं तो यह मैंने 1 दान किलो व्राव करे का सब्राय कोंढ़ा है थब्लास साइस के टमाटर लिये हैं, दो हिस्सों में मैंने काट लिया है, तो यह हम इस तरह उपर रख देंगे, और यह दो चमच भरके बड़े वाले अधरक लसन को मैंने ग्रेट किया हुआ, यह हम इसमें डाल देंगे, तो इसमें एक चमच हम नमक डाल देंगे, यह वन टी स्पू तकरीबं 1.5 चमच यह घर की कुटी भी लाल मिर्च यह डाल देंगे दो यह इस तरह में साबत वाली लाल मिर्ची बीच में डाल रही है अभी हम इसमें पानी एड करेंगे इतना बानी कि यह गोश्ट इसमें पूरा डूप जाए यह हमने गैसोन कर दी है अब हम इसको धक के 10 से 15 मिनट के लिए पकने के लिए रखेंगे हलकी आग पे पहले तेज आग किये यह एक दफ़ा उबल जाए फिर इसको कम आग करके हम 15 मिनट के लिए गोश्ट को गलने तक के लिए पका लेंगे तो अभी हम धक देते हैं मिलते हैं 15 मिनट के लिए देखें यह देखें हमारा यह बॉयल हो रहा है मतन तो अभी मैं यह उपर जो इसके चिलके हैं टमाटर के वह में रिमूव कर दूँगी जैसे कि यह है यह इस तरह यह सारे चिलके हम उतार देंगे तो यह देखिए मैंने सारे टमाटर जो हैं वह उनके चिलके उतार दिये हैं अब यह टमाटर खुदी कल जाएंगे अब हम इसमें एड़ करेंगे खड़े मसाले तो यह एक तेज बता है छे से साथ अदद लॉंग हैं यह तीन छोटी वाली लाइचियां हैं और यह 10-15 काली मिर्ची हैं और एक यह दालचीनी का टुकड़ा है इनकी बहुत अच्छी खुश्बू आती है इसमें तो यह मैंने इसमें एड़ कर दिये अब मैं आदा चमच इसमें यह भुना कुटावा जीरा डालूंगी और यह आदा चमच इसमें भुना कुटावा धनिया डालूंगी अब इसमें बाकी की चीज़े जैसे हरी मिर्ची है और हरा धनिया है और कसूरी मेथी वो हम एंड में डालेंगे तो अभी हम इसको पकने के लिए छोड़ देते हैं जब तक कि यह पानी इसका खुश्क न हो जाए आदा कप इसमें ऑईल डालेंगे तक्रीबन आदा कप है ओईल का बिल्कुल देसी तरीके से रेस्टोरन स्टाइल में और बहुत ही जबर्दस बनने वाली है अब इसको ढखके हम इसको पकने के लिए रखते हैं तो यह देखिए वीवर्स यह देखिए हमारा कितना जबर्दस गोश्ट जो है वो बुन के त करेंगे और यह पांच हमने हरी मिर्ची नहीं है इनको मैं कट करके डालूंगी दो मिर्चों को हम इस तरह कट करके डालेंगे और दो को हम अब इसको मिक्स करके सिर्फ दो मिनट तक हम और इसको पकाएंगे हमारी कडाई जो है वो बिल्कुल बन के तियार हो गई है कडाई नहीं सौरी मटन फराई तो यह देखिए हमारा मटन फराई बनके बिल्कुल रैडी हो गया है अब हम इसको डिश में निकालेंगे इसको टोटल तीस मिनट लगे हैं पांच मिनट हमने ऐसे फ्राई किया है 25 मिनट हमने हलकी आग पे इसको धक के पकाया है तो अब हम इसको डिश आउट करेंगे अभी गैस को बंद कर देते हैं और निकाल के फिर आप से मिलते हैं लीजिए हमारा जबरदस्ता मटन फ्राई बिल्कुल ढबा स्टाइल बनकर तियार हो गया है तो अभी यह हम इसके उपर थोड़ा सा धनिया गार्निश करेंगे यह देखिए कितना जबरदस्त लग रहा है यह देखें बोटियां देखें कितनी जबरदस्त हैं और बिल्कुल गल गया है और इसको टोटल पकाने में हमें 30 मिनट लगें हमने 25 मिनट इसको ढखके हल्की आग पे पकाया है तो वीवर्स अगर आपको मेरी ये रेस्पी अच्छी लगी हो तो आप इसको लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें दुआओं में याद रखें मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई रेस्पी के साथ खुदा हाफीज थैंक्स फॉर वाचिंग